जब भी हम कोई भी ड्राइंग आपका बनाते हैं तो उसका आपका जो टू प्लान होता है वो आपका ऑटोकैड सॉफ्टवेयर के अंदर बनाया जाता है। लेकिन जब बात आती है आपका उसको थ्री के अंदर कन्वर्ट करने की, तो हम ज़्यादातर प्रोफेशनल्स या काफ़ी सारे आपके प्रोफेशनल्स जो हैं वो आपका Revit सॉफ्टवेयर को आपका यूज करते हैं। लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये आती है कि ऑटोकैड की फाइल को आपका Revit सॉफ्टवेयर के अंदर आपका कैसे इंपोर्ट करें। सो हेलो एवरीवन, मेरा नाम है अमित और आप सभी का स्वागत है solitude education के यूट्यूब चैनल पे। आज हम लोग जो है आप पे काफी इंटरेस्टिंग टॉपिक पे बात करेंगे। ज्यादातर स्टूडेंट्स जो हैं हमारे आपके पेड यूजर्स भी और जो हमारे साथ फ्री टेलीग्राम चैनल्स पे और एप्लीकेशंस पे जुड़े हुए हैं, तो ज़्यादातर कोई ये प्रॉब्लम फेस कर रहे थे कि सर हम ऑटोकैड सॉफ्टवेयर के अंदर टू प्लान तो आपका ड्रॉ कर लेते हैं, लेकिन जब हम उसको आपका Revit सॉफ्टवेयर के अंदर आपका इंपोर्ट करते हैं तो वहां पे हम उसको सही से इंपोर्ट नहीं कर पा रहे हैं और हम उसको आपका जो है सही से यूज नहीं कर पा रहे हैं, जिसकी वजह से हम उसको जो है थ्री के अंदर कन्वर्ट नहीं कर पा रहे, या फिर हमें जो है आपका उस ड्रॉइंग को पहले हम ऑटोकैड के अंदर टू में बना रहे हैं, फिर हमें Revit के अंदर उसको जाके दोबारा से फिर आपका ड्रॉ करना पड़ता है, तो हमारा काफी टाइम कंज्यूमिंग जो है वो आपका हो रहा है। तो आज बेफिक्र रहिए, बिल्कुल कंप्लीट सॉल्यूशन आपको मिलेगा। वन बाय वन हम लोग जो आपके आज की वीडियो के अंदर आपका डिस्कस करेंगे। लैपटॉप की स्क्रीन के अंदर चलते हैं। बेसिकली मैंने यहाँ पे आपका एक ड्राइंग जो है वो आपका बनाई हुई है और ये 20 फीट बाई 45 फीट है, छोटा ज़्यादा बड़ा प्लॉट नहीं है, एक स्मॉल स्केल का प्रोजेक्ट है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये बेसिकली ड्राइंग जो है इसका आपका ग्राउंड फ्लोर का प्लान है और इसके लेफ्ट साइड में अगर आप देखोगे, राइट साइड में सॉरी, ये इसका आपका फर्स्ट फ्लोर का प्लान है, ठीक है। सो बाकी इससे ऊपर जो है आपका ये टिपिकल है जी प्लस फोर स्टोरी की आपका ये बिल्डिंग है, जो कि जनरली दिल्ली एनसीआर के अंदर आपका जी प्लस फोर स्टोरी आपका कंस्ट्रक्शन जो है वो आपका होता है। सो हम इन दोनों ड्राइंग्स को आपका जो है Revit के अंदर आपका इंपोर्ट करेंगे। सबसे पहले तो आपको क्या करना है, यहाँ पे ज्यादातर जो बच्चे गलती क्या करते हैं कि आपका जैसे ये एक ड्राइंग है, इस ड्राइंग के अंदर अगर आप देखोगे तो यहाँ पे ना मल्टीपल ड्राइंग्स आपका बनी हुई है। स्टार्टिंग में यहाँ पे कुछ प्लान हम लोगों ने बनाए थे, फिर क्लाइंट ने वो रिजेक्ट किए, तो ये सारे हमारे वो प्लान है जो हम लोगों ने मल्टीपल ऑप्शंस बनाए थे। इसके अलावा यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको स्ट्रक्चर्स के ऑप्शंस मिल जाएंगे जो हम लोगों ने इसकी स्ट्रक्चरल ड्राइंग्स आपका बनाई है। इसके अलावा यहाँ पे आप देखो इसकी foundation plan, plinth beam plan, ये सारी ड्राइंग्स तो आप देख सकते हो कि इस पर्टिकुलर सीट पे आपके मल्टीपल ड्राइंग्स हैं। तो ज्यादातर बच्चे जो गलती करते हैं वो क्या करते हैं कि इसी सेम ड्राइंग को आपका Revit सॉफ्टवेयर के अंदर आपका जो है import cad वाले ऑप्शन पे जाके इंपोर्ट कर देते हैं। उसकी वजह से क्या होता है कि कुछ ड्राइंग्स आपकी इंपोर्ट हो जाती हैं, कुछ इंपोर्ट नहीं होती हैं, या फिर प्रॉपरली आपकी जो ड्राइंग्स हैं वो आपका विजिबल नहीं हो पाती हैं, ठीक है। तो आपको सबसे पहले तो ये गलती बिल्कुल भी नहीं करनी है। अगर आपके पास में कोई ऐसी सीट है जिस पे आपकी मल्टीपल ड्राइंग्स है तो आपको उस सीट को कभी भी डायरेक्ट जो है आपका Revit सॉफ्टवेयर के अंदर आपका इंपोर्ट नहीं करना है, ठीक है। तो सबसे पहली मिस्टेक आपका ये हो गई। आपको सिंपल क्या करना है कि जितनी भी ड्राइंग्स आपको इंपोर्ट करनी है, मान लो लेवल वाइज इंपोर्ट करनी है, ground floor, first floor, second floor, third floor, तो आपको सभी उन ड्राइंग्स को सबसे पहले अलग अलग आपको बनाना पड़ेगा, ठीक है। बनाना नहीं है आपको, सिंपल क्या करना, जैसे यहाँ पे देखो मेरी ग्राउंड फ्लोर की ड्राइंग है, मैं इसको यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद मैं यहाँ से कंट्रोल सी करता हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पे आपका एक न्यू फाइल टैब ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद मैं यहाँ पे सिंपल आपका कंट्रोल वी करूंगा। कंट्रोल वी करने के बाद मैं इसको आपका यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा। तो मेरी ड्राइंग जो है आपका एक न्यू ड्राइंग सेट के अंदर आपका यहाँ पे आ गई। सेम ऐसे ही मैं आपका यहाँ पे मेरी जो सेकंड ड्राइंग है उसको मैं कंट्रोल सी किया, उसके बाद में एक न्यू फाइल टैब ओपन किया और यहाँ पे मैंने इसको ला के इसको इंपोर्ट कर दिया, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ड्राइंग फोर के अंदर मेरी ग्राउंड फ्लोर है और ड्राइंग फाइव के अंदर मेरा आपका जो है यहाँ पे फर्स्ट फ्लोर है। आपको एक कोऑर्डिनेट वाले सिस्टम को यहाँ से उठा के और अपने जो ड्राइंग है उसके कॉर्नर पॉइंट पे आपको प्लेस कर लेना है। ये इसलिए करना है आपको क्योंकि जो हम ड्राइंग्स वहाँ पे ड्रॉ करेंगे आपका फर्स्ट फ्लोर और सेकंड फ्लोर, तो हमें अलाइन करने में जो है बेसिकली कोई भी दिक्कत या परेशानी जो है वो आपका ना आए, ठीक है। सो यहाँ पे देखो मैंने ओरिजिन जो है इसका आपका क्या कर लिया, दोनों ड्राइंग्स का जो ओरिजिन है वो आपका लाइन कर लिया। ध्यान रखना सेम कॉर्नर पे ही आपको लाइन करना है। यहाँ पे देखो मेरा ये वाला कॉर्नर है और ग्राउंड फ्लोर ड्राइंग के अंदर भी मेरा आपका ये वाला सेम कॉर्नर है, तो आपको सेम कॉर्नर के अंदर ही करना है। अब आप इन दोनों ड्राइंग्स को आपको सेव कर लेना है। तो मैं यहाँ से सिंपल कंट्रोल एस करूंगा, किसी भी फोल्डर में जाके आप इसको सेव कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे एक फोल्डर न्यू फोल्डर बनाया हुआ है, इसके अंदर मैं यहाँ पे आपका जो है इसको जी एफ के नाम से सेव कर लेता हूँ, ठीक है। ये आपका ग्राउंड फ्लोर हो गया, मैंने यहाँ पे सिंपल सेव पे क्लिक किया। उसके बाद ये वाली जो मेरी ड्राइंग है और इस पर मैं सेव कंट्रोल एस क्लिक करता हूँ। यहाँ पे देखो मेरी ग्राउंड फ्लोर की ड्राइंग सेव है और मैं इसको एफ एफ कर लेता हूँ। फर्स्ट फ्लोर ड्राइंग आपका यहाँ पे सेव पे क्लिक करोगे तो आपकी जो ड्राइंग्स है वो आपका सेव हो जाएगी। सिंपल अब आपको यहाँ से इनको जो है कट कर देना है, कुछ भी अब इनके अंदर तामझाम आपको नहीं करना है। तो आप अब इसको आप मिनिमाइज करके अपना जो Revit सॉफ्टवेयर है वो आपको जो है बेसिकली ओपन कर लेना है। तो हम लोग जो है अपना जो मेरा Revit सॉफ्टवेयर है ट्वेंटी ट्वेंटी मैं यूज़ कर रहा हूँ, तो उसको हम लोग जो आपका बेसिकली यहाँ पे ओपन कर लेते हैं, ठीक है। चलिए, तो मैं यहाँ पे आपका न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे आपका आर्किटेक्चरल टेम्पलेट सेलेक्ट करता हूँ, देन ओके पे क्लिक करता हूँ। तो मेरा जो आर्किटेक्चरल टेम्पलेट है वो बेसिकली जो है आपका यहाँ पे ओपन हो जाएगा। थोड़ा टाइम लेता है आपका Revit सॉफ्टवेयर लोड होने में। यहाँ पे आपको लेवल वन, लेवल टू आपको यहाँ पे दिखेंगे। मैं यहाँ पे इस फेसिंग पे जाके आपको दिखा देता हूँ। तो बेसिकली आपको क्या करना है कि आपको जितने भी फ्लोर्स ड्राइंग्स बनानी है, मान लो आपको G plus one, G plus two, G plus three, G plus four, तो आप यहाँ पे बेसिकली अपने लेवल्स जो है वो बना सकते हो। आपको यहाँ पे लेवल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, उसके बाद यहाँ से पिक वाले ऑप्शन पे जाना है, ठीक है। और यहाँ से आपको जो है ऑफसेट ले लेना है। जैसे मैं फिर यहाँ पे फोर थाउजेंड का ऑप्शन ले लेता हूँ, उस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखो मेरा लेवल थ्री भी आपका क्रिएट हो चुका है। तो ऐसे आप जो है जितने लेवल्स आपके पास हैं, तो बेसिकली हमारे पास यहाँ पे दो ही ड्रॉइंग है आपका लेवल वन और लेवल टू का। तो सबसे पहले मैं लेवल वन पे अपनी ड्राइंग, ग्राउंड फ्लोर वाली ड्राइंग लेवल वन पे आपका इंपोर्ट करूंगा। तो आपको यहाँ पे इंसर्ट वाले ऑप्शन पे जाना है। सबसे पहले आपको ये इंश्योर कर लेना है कि आपका जो फ्लोर प्लान है वो लेवल आपने सिलेक्ट किया हो प्रॉपर, ठीक है। यहाँ पे बेसिकली दो ऑप्शन आते हैं, एक आपका लिंक कैड का ऑप्शन आता है और दूसरा आपका import cad का ऑप्शन आता है। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप import cad यूज करिए।
लिंक कैड को यूज करने का एक नुकसान ये होता है कि आपकी जो ऑटो कैड की ड्राइंग है वो आपके Revit के साथ लिंक हो जाएगी। सो अगर आप वहाँ पे कोई भी चेंजेस करते हैं तो यहाँ पे आपके ऑटोमेटिकली चेंजेस हो जाएंगे और कल को अगर आपकी वो ड्राइंग्स वहाँ पे डिलीट हो जाती है तो वो ड्राइंग्स आपकी यहाँ से भी डिलीट हो जाएगी। तो इसलिए आप जो है लिंक कैड को यूज ना करके आप डायरेक्ट जो है import cad को यूज करिए। उसके बाद आप वहाँ पे उस ड्राइंग को डिलीट भी अगर कर देंगे या उसमें कुछ भी चेंजेस करते हैं तो वो आपके यहाँ पे Revit के ड्राइंग्स को आपका कोई भी उसके अंदर आपका इफेक्ट नहीं पड़ने वाला। तो मैं यहाँ पे import cad पे ऑप्शन पे क्लिक करूंगा और सिंपल आपको उस ऑप्शन पे जाना है जहाँ पे आपने वो ड्राइंग जो है आपने क्या किया हुआ है, इंपोर्ट किया हुआ। तो यहाँ पे मैंने डाउनलोड वाले ऑप्शन के अंदर जाके इंपोर्ट मतलब सेव किया हुआ था। सो मैं यहाँ पे ग्राउंड फ्लोर आपका इस ड्राइंग पे यहाँ पे क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद नीचे की तरफ कुछ ऑप्शंस मिलते हैं, जैसे कलर का ऑप्शन है कि आ, मुझे कौन सा कलर रखना है, तो जनरली ब्लैक एंड व्हाइट रखिए, वो अच्छा ऑप्शन रहता है आपका, क्योंकि वो ब्लैक एंड व्हाइट के अंदर ही आपको Revit अगर आप यूज करते हो तो उसके अंदर generally black and white colour ही आपका सही रहता है। इसके अलावा आप लेयर्स पे आप ऑल पे क्लिक करिए, क्योंकि सभी जितनी भी मेरे लेयर्स हैं लेवल्स हैं वो विजिबल होने चाहिए। इसके अलावा इंपोर्ट यूनिट्स का ऑप्शन आता है, एक ऑटो डिटेक्ट का ऑप्शन आता है। तो जनरली ऑटो डिटेक्ट यूज नहीं करना चाहिए क्योंकि उसमें डिटेक्ट करते टाइम पे कुछ एरर आ सकता है तो आपकी यूनिट डिस्टर्ब हो सकती है। तो इसलिए जो यूनिट है आपकी, सो हम लोगों ने वहाँ पे इंचेस में लिया हुआ था, तो ये मेरे यहाँ पे आपका इंचेस है। यहाँ पे आपको ध्यान देना कि आपको ओरिजिन टू ओरिजिन ही रखना है, क्योंकि हमें ऊपर से लेके नीचे तक की सभी ड्राइंग्स को अलाइन करना है, तो इसलिए आपको यहाँ पे ओरिजिन टू ओरिजिन आपको यहाँ पे रखना है। इसके अलावा प्लेस एट कौन से लेवल पे प्लेस कर, प्लेस करना है, तो मेरी ग्राउंड फ्लोर की ड्राइंग है तो मैं लेवल वन पे इसको प्लेस, प्लेस करूंगा। उसके बाद मैं सिंपल ओपन पे क्लिक करूंगा। तो यहाँ पे देखो मेरी जो ड्राइंग्स है वो यहाँ पे देखो आपका इंपोर्ट हो चुकी है, ठीक है, क्लियर। सो अब इसके बाद में हम लेवल टू पे आते हैं। लेवल टू पे आप देखोगे तो ये मुझे यहाँ पे विजिबल तो हो रही है, लेकिन मैं इसको यूज नहीं कर सकता क्योंकि लेवल वन की ड्राइंग है। अब मुझे नेक्स्ट फर्स्ट फ्लोर वाली ड्राइंग यहाँ पे इंपोर्ट करनी है, तो import cad पे मैं आऊंगा, फर्स्ट फ्लोर ऑप्शन पे क्लिक करूंगा। नीचे सारे ऑप्शन आपको सेम रखने हैं। ओपन पे क्लिक करोगे तो आपकी ड्राइंग जो है यहाँ पे इंपोर्ट हो गई है। लेकिन अगर अभी आप ध्यान से देखोगे तो ड्राइंग बेसिकली ना आपकी अलाइन नहीं है, ठीक है, दोनों अलग अलग लाइन पे आपकी आ रही है। तो हमें यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले इसको अलाइन करना पड़ेगा। तो अलाइन करने के लिए आपको बेसिकली जो है अलाइन टूल का यूज करना होता है। आप डायरेक्ट ए एल भी टाइप कर सकते हो या फिर आप मॉडिफाई वाले ऑप्शन पे जाके भी आप यहाँ से अलाइन को यूज कर सकते हो। लेकिन आपको सबसे पहले इसको क्या करना पड़ेगा, अनपिन करना पड़ेगा। तो यहाँ पे इसको सिलेक्ट करिएगा। सिलेक्ट करने के बाद देखो यहाँ पे इस तरह का एक आपका यहाँ पे एरो टाइप होगा, इस पर आप जैसे क्लिक करोगे ना तो ये अनपिन हो जाएगी, मतलब अब आप इसको मूव वगैरह कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे अलाइन वाले ऑप्शन पे क्लिक किया, मैंने यहाँ पे सबसे पहले इस फेस को मैं यहाँ पे अलाइन करूंगा तो देखो ये आपका फेस अलाइन हो गया। अभी इसका जो है ना वर्टिकल हॉरिजॉन्टल फेस अलाइन नहीं है, तो आप यहाँ पे सबसे पहले इसका ये यहाँ पे क्लिक करिए और यहाँ से आप इस पर क्लिक करोगे तो अब आप देखोगे आपकी सभी ड्राइंग्स जो हैं, आपका चाहे ग्राउंड फ्लोर की ड्राइंग हो या आपकी फर्स्ट फ्लोर की ड्राइंग हो, दोनों बिल्कुल आपका सेम लेवल के अंदर आपको दिख रही होंगी। आप कॉलम से भी सारी चीजें का आइडिया लगा सकते हो कि मेरे जो कॉलम है वो बिल्कुल एग्जैक्ट एक दूसरे के ऊपर है, जो कि मेरे ग्राउंड फ्लोर पे है, सेम मेरे आपका जो है ऊपर की तरफ भी है। ठीक है, थ्री डी वाले अगर ऑप्शन पे आप जाके देखोगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा कि मेरी जो ड्राइंग्स है वो बेसिकली आपका यहाँ पे इस तरीके से आपको विजिबल है यहाँ पे हो रही होगी। अब आपको जैसे कोई भी वर्क करना है, सपोज करो मैं लेवल वन पे आता हूँ, आप इस पे कोई भी वर्क कर सकते हो। जैसे मैंने इस पर क्लिक किया, क्लिक करने के बाद अगर आपको कोई लेयर यहाँ से डिलीट करनी है तो वो लेयर भी डिलीट कर सकते हो। जैसे मैं कार वाली लेयर डिलीट करना चाहता हूँ, मैंने इस पर क्लिक किया, ओके पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे जो कार है वो आपकी डिलीट हो जाएगी। यहाँ से आप इसको अनचेक कर दीजिए, मतलब ठीक है, अनपिन कर दीजिए, तो आप इस पे जो है वर्क कर सकते हो। इसके अलावा अभी आप देखोगे तो सारी ना एक साथ आपकी सिलेक्ट हो रही है ड्राइंग, तो आप यहाँ पे एक्सप्लोड वाले ऑप्शन पे जाके इसको एक्सप्लोड भी कर सकते हो, जिससे कि आपकी सारी की सारी जो कॉलम है, वॉल्स है, सब आपकी अलग अलग आपकी हो जाएंगी। तो आप इस तरीके से भी इसको वर्क कर सकते हो। अब नेक्स्ट बात आती है कि सर इस पे वर्किंग कैसे करें, तो यहाँ पे देखो सिंपल, जैसे मुझे वॉल प्लेस करनी है तो आर्किटेक्चर वाले ऑप्शन पे यहाँ पे वॉल का ऑप्शन होता है, मैंने इस पर क्लिक किया। क्लिक करने के बाद यहाँ पे एडिट टाइप पे आके सबसे पहले मैं इसके साइज की वॉल क्रिएट करूंगा। डुप्लीकेट पे आके मेरी नाइन इंच की वॉल है 230 mm की और साढ़े चार इंच की 115 mm की वॉल है, तो मैं यहाँ पे 230 वाली वॉल लेता हूँ। एडिट वाले ऑप्शन पे आके आपको यहाँ से इसकी थिकनेस चेंज कर देनी है 230 mm, ओके क्लिक करोगे यहाँ पे, देन ओके। और आपको ये कहाँ तक लेके जानी है, मुझे लेवल टू तक लेके जानी है और मैं सेंटर लाइन के थ्रू, वॉल के सेंटर लाइन के थ्रू जो है इसको ड्रॉ करूंगा। सो यहाँ पे देखो आपकी जो वॉल है ना, इस तरीके से आप यहाँ पे ड्रॉ कर सकते हो बिल्कुल बड़े आसानी से। यहाँ पे मेरी फर्स्ट ये नाइन इंच की वॉल ड्रॉ हो गई। उसके बाद मेरी जो सेकंड नाइन इंच की वॉल है वो बेसिकली यहाँ से आप देखो सेंटर लाइन और उसके बाद आपको यहाँ पे लाके इसको प्लेस कर देना, ठीक है। इस तरीके से आपका यहाँ पे हो गया। इसके बाद आपको यहाँ पे जैसे नेक्स्ट साढ़े चार इंच की वॉल है तो फिर से आप वॉल वाले ऑप्शन पे जाके और यहाँ से एडिट टाइप ऑप्शन पे जाके डुप्लीकेट आपको जरूर क्रिएट कर लेना। यहाँ पे 115 मैं इसको कर लेता हूँ, ओके पे क्लिक किया। एडिट टाइप पे आके यहाँ से इसकी थिकनेस आपको 115 एम एम, देन उसके बाद ओके। ओके करने के बाद में यहाँ फिर ओके करोगे तो देन उसके बाद फिर यहाँ से ना आप इसको इस तरीके से, ये मेरी 115 एम की वॉल है, आप यहाँ पे आके, ठीक है, इस तरीके से आप यहाँ के यहाँ पे प्लेस कर दीजिए। उसके बाद फिर यहाँ से अगर आप चलोगे तो हाँ, ये वाली वॉल तो मेरी हो गई है प्लेसमेंट क्लियर। इसके बाद यहाँ पे अगर आपको करनी है तो ये दिस ऑप्शन यहाँ पे आपका ये हो गया। इसके अलावा आप देखोगे तो यहाँ से आपको आना है, ठीक है, ऐसे आप ये प्लेस करनी है तो यहाँ से ये होगी आपकी और यहाँ से, ठीक है। इस तरीके से आप देखोगे तो मेरी जो वॉल्स हैं वो क्रिएट हो चुकी हैं। स्टेयर केस वाली रहेगी तो इसको भी आपका यहाँ पे हम लोग कर लेते हैं आपका, मैं सेंटर से पिक कर रहा हूँ तो आपको यहाँ पे सेंटर से ही इसको अलाइन करना है, ठीक है। अब अगर आप देखोगे बेसिकली थ्री डी के अंदर चल के देखते हैं तो यहाँ पे आपकी वॉल्स ना क्रिएट हो चुकी है। यहाँ से आप इसका व्यू चेंज कर लीजिए, रियलिस्टिक पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखो आपकी जो वॉल्स हैं वो क्रिएट हो चुकी हैं, ठीक है। ऐसे आप फिर आप लेवल टू पे आओगे, सो यहाँ से आप लेवल टू वाला जो प्लान है वो आप यहाँ पे ड्रॉ कर सकते हो, सेम जैसे हम लोगों ने लेवल वन पे किया। अब आपको कुछ चीज़ों का ध्यान और रखना है, जैसे अगर आप यहाँ पे देखोगे ना काफ़ी सारी डायमेंशंस और आपके जो फर्नीचर्स वगैरह हैं, ये काफ़ी सारी चीज़ें ना काफ़ी कंजस्टेड सा आपको चीज़ें यहाँ पे दिख रही होंगी। तो बेसिकली आपको सबसे पहले क्या करना है कि जब भी आप यहाँ पे ऑटोकैड की ड्राइंग्स जो हैं वो आप यहाँ पे बेसिकली जब भी ये सेव करो, जैसे हम लोगों ने आपका एक ग्राउंड फ्लोर वाली सेव किया था, इसके अलावा हम लोगों ने आपका जो है यहाँ पे फर्स्ट फ्लोर वाली सेव किया था। तो बेसिकली आप ये जितनी भी टेक्स्ट हैं आपके और जो भी आपके पिक्चर्स वगैरह हैं, फर्नीचर्स वगैरह हैं, वो सब आप हटा लेना। या जितनी आप क्लीन रखोगे अपनी जो हमारी ड्राइंग्स है उतना ही वहाँ पे विजिबिलिटी आपकी अच्छी आएगी और आप अच्छे से काम कर पाओगे। यहाँ पे अगर आप देखो तो काफ़ी सारे कितने सारे टेक्स्ट वगैरह डायमेंशंस यहाँ पे है, जो कि वहाँ पे अगर आप देखोगे थ्री डी के अंदर जाके तो वहाँ पे आपको काफ़ी प्रॉब्लम ये क्रिएट करेंगे। अगर आप बिगिनर है, अगर आपको एक्सपीरियंस है तो आपको इतनी प्रॉब्लम नहीं आएगी, लेकिन अगर आप बिगिनर है तो ये आपको काफ़ी प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। तो इसलिए आपको क्या करना है कि आपको अपनी ड्राइंग्स को सबसे पहले बिल्कुल क्लीन कर लेना है। आपको वे ही चीज़ यहाँ पे रखनी है जो कि आपकी ज़्यादा रिक्वायरमेंट्स है, ठीक है। जैसे कि आपकी वॉल्स सबसे ज़्यादा आपकी रिक्वायरमेंट्स है, आपके डोर और विंडो की जो आपकी पोजीशनिंग है वो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, स्टेयर केस की पोजीशन आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और तो ये सारी चीज़ें आपको रखनी है। बाकी जितनी भी यूजलेस चीज़ें हैं जो कि थ्री डी में आपके कोई काम नहीं आने वाली, आप उनको सबको हटा देना है। इस तरीके से आप करोगे तो आपको Revit सॉफ्टवेयर के अंदर कोई भी ड्राइंग इंपोर्ट करने में और उस पर काम करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। इसके बावजूद भी अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो नीचे आप वीडियो में जो कमेंट सेक्शन है वहाँ पे आप कमेंट कर सकते हैं कि आपको किस तरह की प्रॉब्लम आ रही है, वहाँ पे मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा। या अगर आपका रिप्लाई से काम नहीं चलेगा कि रिप्लाई से वो आ, आ, आपकी जो प्रॉब्लम है उसको रिप्लाई से मैं नहीं बता पा रहा हूँ, तो मैं उसके अलग से डेडिकेटेड वीडियो भी आप लोगों के लिए प्रोवाइड करा दूंगा। इसके अलावा आप जो है नीचे दिए गए नंबर पे भी कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारी solitude education एप्लीकेशन का लिंक है उसको भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। हमारा टेलीग्राम चैनल का लिंक है वो भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। और वीडियो को क्लोज करने से पहले वीडियो को शेयर करो, लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Okay, thank you.